अपने पसंद देदा शायर की वीडियो सबसे पहले पाने के लिए एना मुशायरा आजी सब्सक्राइब आज़ें और बेल आइकन दबाना ना भूलें शुक्रिया शुक्र दोबरा शुक्र परते हैं शायर ने कहा ता कि खुश्बूसे के जबान में बातें करेंगे लोग महफिल में ये सवाल तुझे देख कर हुआ हमारे पास तहजीब के शहर लखनौ से एक शायर आया है जो खुद बहुत खुबसूरत है और बहुत खुबसूरत शायरी करता है शायरी में नए नए जावी नए नए इस्तियारे लाता है ऐसे शायर शहबास तालिब भाई हमारे बीच मौजूद है मैं चाहता हूं कि आपके जोरदा तालियों से शहबास तालिब साब को सुना जाए आदावाजरीन जैसे कि अभी शुरू में ही असल्म राशिद साब नहों कुम दिया था आप एकतिसार से कामले मैं एक बाद यकीनी तोर पर आपसा कहना चाहता हूं कि मुझे इकतिसार के माईने बहुब भी आते हैं और अभी महरा मोतरव राना साब जितनी कीमती बाते आपके सामने रख रहे थे यकीनी तोर पर ये आपकी शक्सियत का जादू है सर कि आपकी जो रानाई थी उन लफ़जों की यकीनी तोर पर हम उमीद करते हैं कि आपकी बात हुगुमा तक पहुँचेगी और आप इस त से आने का मतलब ये भी हो जाता है कि आप लोग ये कताई ना समझे कि मीर के जैसे गाड़े शेर पढ़ूँगा जैसे आप जैसी यहां शाहिडी अभी तक पढ़ी गई है उसी में शाहिडी करने कोशिच करूँगा आप से मिरीद भाया तश्री फर्मा है बहुत बहुत अ आसपास के जो लोग है वो भी शाहिडी पसंद करने लगता है आई आजिर मैं आजिर करता हूँ चांद अशार मुलाज़ा की जास किया है कि सारे अलफाज ये तुम्हारे थे सारे अलफाज ये तुम्हारे थे बिन तेरे जिन्दगी नहीं होती दूर होके भी मुझ से जिन्दा हो तुमको शर्मिंदगी नहीं होती सारे अलफाज ये तुम्हारे थे बिन तेरे जिन्दगी नहीं होती दूर होके भी मुझ से जिन्दा हो तुमको शर्मिंदगी नहीं होती हाजी नर्श किया है के महबत की जरूरत है खसारा कर लिया जाए बहुत अच्छा है महबत की जरूरत है खसारा कर लिया जाए किनारे में भला है तो किनारा कर लिया जाए मुखबत की जरूरत है, खसारा कर लिया जाए, कनारे में भला है तो कनारा कर लिया जाए, हमारी अकल कहती है, तमाशा एक काफी है, हमारा दिल ये कहता है, दुबारा कर लिया जाए हमारी अकल कहती है, तमाशा एक काफी है, हमारा दिल ये कहता है, दुबारा कर लिया जाए, अर्श किया है कि किसी के हिज्र में मरने से बहतर, किसी के इश्क में जी कर दिखाओ, किसी के हिज्र में मरने से बहतर, किसी के इश्क में जी कर दिखाओ, नफा क्या जाम लुड़काने से हासिल, मजा तो जब है कि पी कर दिखाओ, दोस्तों ये गजल के चंद अशार मुलाज़ा करें, अर्श किया है कि खाक तो खाक है, पत्थर से निकल आएंगे, खाक तो खाक है, पत्थर से निकल आएंगे, हम नए पेड़ हैं, अंदर से निकल आएंगे, खून अपके तिरे सीने से नहीं निकलेगा, खून अपके मेरे सीने से नहीं निकलेगा, अपके आँसू तिरे खंजर से निकल आएंगे, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, खून अपके मेरे सीने से नहीं टपकेगा, अपके आँसू तिरे खंजर से निकल आएंगे, दोस्ते एक वाशिंग मशीन आईए, होजाता है शेयर सुनिये अपके हाशू तेरे खंजर से निकल आएंगे नाव चोंवेगे खिनारों को करेंगे सजदा याव चोंवेगे सब्सक्राइब बच के जो लोग समंदर से निकल आएंगे नाव चुमेंगे समंदर को करेंगे सजदा बच के जो लोग समंदर से निकल आएंगे यू तो कहिए कि मुझे प्यास नहीं है वरना यू तो कहिए कि मुझे प्यास नहीं है वरना बहुत अच्छा है कितने दरिया मेरी ठोकर से निकाल आएंगे क्या कहना है एक गजल के चंदाशार मुलाधा कीजिए कि अर्जु किया कि चलो छोडो मैं रुस्वा हो गया ना सावन भाई आपकी नज़त नहीं है एक चलो छोडो मैं रुस्वा हो गया ना तुमारा जी तो हलका हो गया ना तेरा हरदा उल्टा हो गया ना क्या कहने है, क्या कहने है, बहुत अच्छा है, लगी है बद्दुआ तुछको किसी की, तिरा हर्दाओं उल्टा हो गया ना, कहा भी था, यू जलना छोड़ दो अब, लो देखो रंग काला हो गया ना, क्या कहने है, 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 क्य रिखता रहता हूं। जितनी गजलेती फारदी मैंने, अब तेरा नाम लिखता रहता हूं। जो सबने की मुझे बीमारी नहीं है लेकिन आप लोग इतनी महवड़ता सुन रहे हैं। मुझे लग रहा है कि आपको जो जो वो अलग बांद के रखा है जो माल अच्छा है तो उसे अच्छे माल में से आपको कुछ सुना दिया जाए अर्श किया है कि जैसे जैसे बिरिद भी या बहुत पुसूश दोर पर कि जैसे जैसे वक्त गुजरने लगता है दिल का गहरा जखम भी भरने लगता है जैसे जैसे वक्त गुजरने लगता है दिल का गहरा जखम भी भरने लगता है एक खसारा ये भी है ना रोने का जिस्म के अंदर पानी मरने लगता है एक खसारा ये भी है ना रोने का जिस्म के अंडर पानी मरने लगता है और चार मिसरों मुलादा कीजिए अर्श किया है कि दिले तबह की तलखी जो कम नहीं करते यह जो पिर जाती है वो हर जगा पाई जाती है दिले तबह की तलखी जो कम नहीं करते किसी भी हाल में आखों को नम नहीं करते हमारे दौर में ऐसे भी लोग है तालिब जो गम की बात तो करते हैं गम नहीं करते हैं अर्ज किया है कि हमी पे गम है भारी क्या करे हम हमी पे गम है भारी क्या करे हम किसी की गम गुसारी क्या करे हम और दोस्तों शेर देखिए आप जहां तक पहुँचे मैं पढ़ने का होसला कर रहा हूँ आप लोग वहां तक पहुचने की कोशिश कीजिएगा हमी पे गम है भारी क्या करे हम किसी की गम गुसारी क्या करें हम हमारे एब साब मालूम तुमको तुमी से होश्यारी क्या करें हम हमारे एब साब मालूम तुमको तुमी से होश्यारी क्या करें हम एक शेर अकला वाला भी उधरी है कि तुमी से होश्यारी क्या करें हम अजियत कुछ तो समझो तुम हमारी बया हर बेकरारी क्या करें हम अजियत कुछ तो समझो तुम हमारी बया हर बेकरारी क्या करें दोस्तों चार मिस्रे और मुझार की अर्श किया है कि नदी में खून की बहना पड़ेगा नदी में खून की बहना पड़ेगा भला कब तक ये सब सहना पड़ेगा इलाही इलाही हाल पे कुछतो रहम कर हमें तुछ से भी कुछ कहना पड़ेगा क्या कहना है क्या कहना है आपने कमदोरी सुना लेकि शेर अच्छा था इलाही हाल पे कुस्तो रह्म कर हमें तुछ से भी कुछ कहना पड़ेगा अर्श की आए कि ये दिल रंजूर होना चाहिए था कि ये दिल रंजूर होना चाहिए था कि शीशा चूर होना चाहिए था मेरा ये जखम जल्दी भर गया क्यों इसे नासूर होना चाहिए था मेरा ये जख्म जल्दी भर गया क्यों इसे नासूर होना चाहिए था और सावन भाई ने भी कहा कि वो एक सांबली से मैं मैं बैठी है मैं ऐसा कुछ नहीं कहूंगा सब खुशूरा चेरे बैठे हैं जमी पे रह रही हो मिसले इंसा जमी पे रह रही हो मिसले इंसा तुम्हे तो हूर होना चाहिए था जमी पे रह रही हो मिसले इंसा तुम्हे तो हूर होना चाहिए था मुसलसल मुसलसल ढो रहे हैं दोस्ती को मुसलसल मुसलसल ढो रहे हैं दोस्ती को हमें मजदूर होना चाहिए था बहुत अच्छा है तालिब भाई क्या कहना है दोस्तो यह ते शेहवास तालिब भाई लपनोव से